नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है हमारे चैनल में। kangana ranaut bollywood का एक ऐसा चेहरा जो पिछले दो साल से सुर्खियों में बना हुआ है। bollywood के खिलाफ अपने बेबाक अंदाज से जिस तरह से kangana ranaut बोलती है, उसके बाद से देश भर के लोगों का उनको अपार समर्थन मिला है। और अब इसी कड़ी में kangana ranaut ने बड़ा निशाना साधा है और वो किसी और पर नहीं बल्कि महेश भट्ट, जो कि इस फिल्म इंडस्ट्री में bollywood में इतना पुराना चेहरा है महेश भट्ट, उन पर संगीन आरोप लगाए हैं kangana ranaut ने। kangana ranaut ने बड़ा खुलासा करते हुए यहां पर जो है पूरे देश को हैरान कर दिया है, जो खुलासा kangana ranaut की तरफ से अब किया गया है। महेश भट्ट alia bhatt के पिता, और पिछले कुछ दिनों से जिस तरह से boycott bollywood चल रहा है उसमें सबका नाम खुल करके सामने आ रहा है। alia bhatt, alia bhatt की मां सोनी राजदान और alia bhatt के भाई राहुल भट्ट और अब महेश भट्ट का नाम भी इस कड़ी में जुड़ चुका है। जैसे जैसे इस समय लोग गुस्सा हैं bollywood से, और खास तौर पर अगर बात की जाए महेश भट्ट को लेकर, इस समय kangana ranaut ने कहा है कि उन्होंने धर्म परिवर्तन किया है। अपनी दूसरी शादी के समय महेश भट्ट ने धर्म परिवर्तन किया है और महेश उनका असली नाम नहीं बल्कि उनका असली नाम असलम है। तो इस वक्त की आपको बड़ी एक्सक्लूसिव न्यूज हम बता रहे हैं bollywood से जुड़ी हुई। kangana ranaut ने ये बड़ा दावा किया है महेश भट्ट को लेकर। कंगना ने महेश भट्ट का एक वीडियो शेयर करते हुए बोला कि महेश भट्ट का असली नाम असलम है और एक्ट्रेस ने कहा कि महेश भट्ट को अपने असली नाम से ही जो है काम करना चाहिए, अपना असली नाम लोगों से नहीं छुपाना चाहिए। तो यहां पर संगीन आरोप लगाए गए kangana ranaut की तरफ से और कहा गया कि दूसरी शादी के लिए धर्मांतरण किया गया। सोनी राजदान के साथ जब शादी कर रहे थे महेश भट्ट, उस समय यह धर्मांतरण किया गया और नाम असलम से महेश हो गया। और वहीं kangana ranaut ने आगे इसमें कहा कि महेश भट्ट को अपने असली नाम का इस्तेमाल करना चाहिए, ना कि किसी धर्म का प्रतिनिधित्व उनको करना चाहिए। और वहीं इंस्टाग्राम स्टोरी पर यह सब alia bhatt ने शेयर किया था और इस तरह के संगीन आरोप लगाए और आगे कहा कि महेश जी लापरवाही से और काव्यात्मक रूप से लोगों को हिंसा के लिए उकसा रहे हैं। तो यहां पर हिंसा की भी बात की kangana ranaut ने कहा कि अपने काव्यात्मक तरीके से और अपनी लापरवाही से महेश भट्ट लोगों को उकसाने का काम यहां पर कर रहे हैं। और वहीं आगे kangana ranaut ने कहा कि मुझे बताया गया है कि महेश भट्ट का असली नाम असलम है, उन्होंने दूसरी शादी के लिए अपना धर्म परिवर्तन किया है, उनका असली नाम बेहद खूबसूरत है। तो यहां पर तंज कसा गया है alia bhatt की तरफ से, यह कहा गया है कि उनका जो असली नाम है, जिस नाम का दावा किया जा रहा है kangana ranaut की तरफ से कि उनका असली नाम बेहद खूबसूरत है।
तो यहां पर भट्ट फैमिली जो है, महेश भट्ट हों, alia bhatt हों, राहुल भट्ट हों या फिर सोनी राजदान, सभी इस समय कटघरे के घेरे में खड़े हुए दिखाई दे रहे हैं। कोई Boycott को लेकर कटघरे के घेरे में दिखाई दे रहा है, तो वहीं बात की जाए अगर महेश भट्ट की, तो अब उन पर यह दावा किया जा रहा है कि धर्म परिवर्तन करके नाम बदला गया। और अगर भट्ट फैमिली के बाकी सदस्यों की बात की जाए तो सोनी राजदान का वो कमेंट इस समय वायरल हो रहा है जब Boycott की बातें चल रही है, जब उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान बेहद खूबसूरत देश है, मैं वहां जाना पसंद करूंगी, वहां का खाना बेहद अच्छा है। दरअसल सोनी राजदान ने ये कहा था कि लोग मुझे जो है देशद्रोही समझते हैं और इसलिए कभी-कभी तो लगता है कि पाकिस्तान ही चला जाना चाहिए। तो उस कमेंट को लेकर भी लोग सोशल मीडिया पर alia bhatt की मां सोनी राजदान को ट्रोल कर रहे थे। और alia bhatt ने हाल ही में जो Boycott का कल्चर चल रहा है इस समय, उसको लेकर जो बयान दिया, उसके बाद से alia bhatt भी सवालों के घेरे में आ खड़ी हुई। और बात की जाए अगर राहुल भट्ट की, महेश भट्ट के लड़के राहुल भट्ट की, तो उनका जिस हिसाब से 26/11 के जो आतंकी सरगना 26/11 हमले के हेडली के साथ संपर्क खुलकर के सामने आया, उनकी दोस्ती खुलकर के सामने आई कि उनका नाम जो है, हेडली का नाम जो है राहुल भट्ट के साथ जुड़ा हुआ है। उसके बाद कहीं ना कहीं लगातार विवादों में दिखाई दिए यहां पर राहुल भट्ट। लेकिन इस समय की बड़ी खबर यही जो kangana ranaut ने खुलासा किया है महेश भट्ट के नाम को लेकर, हालांकि अभी महेश भट्ट की तरफ से कोई प्रतिक्रिया इसमें नहीं आई है, कोई रिएक्शन इसमें नहीं दिया गया है। और अगर बात की जाए kangana ranaut और महेश भट्ट की, तो ये पहली बार नहीं है जब महेश भट्ट पर आरोप लगाए गए हैं kangana ranaut की तरफ से। आज से दो साल पहले 2020 में भी kangana ranaut ने महेश भट्ट पर संगीन आरोप लगाए थे। दरअसल जब सुशांत सिंह राजपूत की मौत हुई उसके बाद से ही kangana ranaut ज्यादा एक्टिव दिखी, प्रोएक्टिव दिखी और उस समय kangana ranaut ने काफी सारे खुलासे किए देश भर के सामने और बॉलीवुड की काफी किरकिरी हुई। बॉलीवुड की सच्चाई को देश के सामने लाने का काम kangana ranaut की तरफ से किया गया और इसी कड़ी में महेश भट्ट पर उस समय भी 2020 में भी kangana ranaut की तरफ से आरोप लगाए गए थे। और 2020 में kangana ranaut ने कहा था कि महेश भट्ट ने मारपीट की है, महेश भट्ट पर मारपीट का आरोप, संगीन आरोप लगाया गया था kangana ranaut की तरफ से एक मूवी को लेकर के। और वहीं कंगना ने महेश भट्ट की दूसरी बेटी alia bhatt, जिनका नाम मैं आपको बता रहा हूं अभी मूवी आने वाली है उनकी, Brahmastra मूवी आने वाली है, जिसको लेकर काफी सारे क्यास लगाए जा रहे हैं कि alia bhatt ने जो बयान दिया है उससे कहीं ना कहीं मूवी को नुकसान हुआ है और Boycott कल्चर में ये मूवी जा चुकी है, तो क्या ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर कमाल कर पाएगी या नहीं। तो वहीं alia bhatt पर जो आरोप लगाए गए kangana ranaut की तरफ से, उसमें kangana ranaut ने कहा कि alia bhatt ने जो रोल किया है अभी हाल ही में जो मूवी आई गंगूबाई काठियावाड़ी, उसमें alia bhatt के रोल पर निशाना साधा kangana ranaut ने और कहा था कि ये जो रोल है, गंगूबाई का जो रोल है, ये alia bhatt पर बिल्कुल भी सूट नहीं करता। जो कास्टिंग की गई है इस मूवी की वो गलत है, उनकी जगह किसी और को लिया जाना था। तो लगातार भट्ट फैमिली पर निशाना लगाते आई है kangana ranaut. और वहीं आगे उन्होंने alia bhatt को डैडीज एंजल कहा था। डैडीज एंजल यानी कि महेश भट्ट की लड़की हैं, तो इसीलिए इस तरह का तंज कसा गया था, नेपोटिज्म को लेकर के तंज कसा गया था, डैडीज एंजल कहा गया था कि एक हिसाब से इसको माना जाए नेपोटिज्म के हिसाब से तो बिना किसी मेहनत के अपना जो फैमिली का उनका चले आ रहा है, क्योंकि महेश भट्ट की लड़की हैं, तो इसीलिए karan johar की तरफ से उन्हें कास्ट किया गया था शुरू में स्टूडेंट ऑफ the year में। और पहले भी जब karan johar से पूछा जाता रहा है तो उनका कहना है कि मैं तो बिल्कुल जो है स्टार किड्स को कास्ट करूंगा, देखते हैं मुझे कौन रोक सकता है। इसको लेकर भी लगातार karan johar भी विवादों के घेरे में खड़े रहे हैं और लोग भी नेपोटिज्म का आरोप alia bhatt पर लगाते रहे हैं। और अब उस नेपोटिज्म को लेकर alia bhatt ने कहा था कि मैं अपनी मूवीज से, अपनी एक्टिंग से जो है ये नेपोटिज्म का जो इस समय चल रहा आरोप चल रहा है उसको बंद करवाने का काम करूंगी। और वहीं महेश भट्ट को kangana ranaut ने पहले भी मूवी माफिया कहा था, तो यहां पर पहले भी जो आरोप लगाए जाते थे kangana ranaut की तरफ से, अब उसी कड़ी में एक संगीन आरोप धर्म परिवर्तन करके नाम बदलने का आरोप alia bhatt की तरफ से लगाया गया है, जिसके बाद सोशल मीडिया पर एक बवाल सा मच गया है। और इस समय अगर बात की जाए भट्ट फैमिली की, तो भट्ट फैमिली के लिए इस समय समय जो है वो बिल्कुल भी सही नहीं चल रहा। लगातार भट्ट फैमिली के लोग इस समय विवादों के घेरे में खड़े हुए दिखाई दे रहे हैं, चाहे फिर वो सोनी राजदान हो, खुद alia bhatt हो, महेश भट्ट हो या फिर उनके बेटे राहुल भट्ट हो। और वहीं आपको बता दें कि इस बायकॉट कल्चर के बीच जो इस समय अब मूवी आने वाली है, Brahmastra मूवी, alia bhatt की मूवी आने वाली है, उससे पहले इस तरह का खुलासा किया गया kangana ranaut की तरफ से, क्योंकि कुछ ही दिनों में ये मूवी रिलीज होने वाली है और alia bhatt के पिता महेश भट्ट पर ये संगीन आरोप लगाए गए हैं। और पहले भी महेश भट्ट को निशाने पर लिया गया है, ना ही सिर्फ kangana ranaut की तरफ से बल्कि तमाम लोगों की तरफ से, इस देश की जनता की तरफ से इस भट्ट फैमिली पर तमाम आरोप लगते आए हैं। तो इसी कड़ी में अब एक आरोप और लग चुका है और अब देखना होगा कि आने वाले समय में क्या भट्ट फैमिली इसकी कोई प्रतिक्रिया देगी, क्या महेश भट्ट की तरफ से कोई रिएक्शन आएगा जो ये संगीन आरोप लगाए गए kangana ranaut की तरफ से। और जिस हिसाब से इस समय बायकॉट कल्चर चल रहा है, क्या उस हिसाब से भी भट्ट फैमिली की तरफ से कोई रिएक्शन आएगा? क्योंकि इससे पहले जब alia bhatt ने इसमें अपनी प्रतिक्रिया दी थी और कहा था कि जिसको मैं नहीं पसंद तो मत आओ देखने, उसके बाद से बुरी तरह ट्रोल हुई थी यहाँ पर alia bhatt. और अब इसी कड़ी में इस समय जो ट्रोल हो रहे हैं वो Mahesh Bhatt ट्रोल हो रहे हैं। अपनी दूसरी शादी को लेकर के Mahesh Bhatt को ट्रोल किया जा रहा है। और अब इस पर आपका क्या कहना है, आपकी क्या राय है जो ये संगीन आरोप लगाए गए kangana ranaut की तरफ से, और लगातार पिछले दो सवा दो साल से जब से सुशांत सिंह राजपूत की मौत हुई है उसके बाद से kangana ranaut लगातार इस तरह के दावे करते आए हैं, इस तरह के खुलासे करते आए हैं। बॉलीवुड की चीजें जो पहले दुनिया के सामने नहीं आ पाती थी, अब उसको दुनिया के सामने लाने का काम kangana ranaut और विवेक अग्निहोत्री जैसे लोग इस इंडस्ट्री में बैठ करके कर रहे हैं। अब इस पर आपका क्या कहना है, आपकी क्या राय है, आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।